Hello everyone, welcome to ExamStudySelf. Myself Ritika Choudhary. I am selected in Rajasthan government. Today we will study about modals. तो मॉडल्स को हम मॉडल्स एक्सिलरी भी बोलते हैं और एक्सिलरी का मतलब होता है हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब को हम किसी भी सब्जेक्ट के बाद यूज करते हैं और उसकी जो डेफिनेशन होती है, those verbs which help other verbs to form tense, वो वर्ब्स जो किसी दूसरे वर्ब की हेल्प करती हैं टेंस बनाने के लिए, other than the simple present और सिंपल पास्ट। इसके अंदर हम सिंपल प्रेजेंट और सिंपल पास्ट को छोड़ सकते हैं। आर नोन एज एक्सिलरीज, उनको हम एक्सिलरीज बोलते हैं। Auxiliaries means helping verb. For example, Karuna has donated her blood recently. Karuna ने अभी अभी अपना ब्लड डोनेट किया, तो उसमें हैज़ डोनेट क्या है? Principal verb. इसमें हैज़ डोनेट जो है प्रिंसिपल वर्ब है और ये किसको इंडिकेट करती है? किसी एक्शन को। तो करुणा ने जो अपना ब्लड डोनेट किया वो क्या था? उसके लिए एक एक्शन था। और हैज़ क्या आएगा इसमें? Auxiliary verb. और एक्सिलरी वर्ब किसके का काम करती है? अभी मैंने आपको बताया टेंस का। किसको हम छोड़ सकते हैं? प्रेजेंट सिंपल और सिंपल पास्ट टेंस को। सेकंड एग्जांपल है Aman is sleeping now. Is क्या है? Auxiliary verb. स्लीपिंग क्या है? एक्शन। तो ये क्या हो गया? Principal verb. तो इस तरीके से हमने दो एग्जाम्पल देखे। अब हम बात करते हैं कि जो टोटल एक्सिलरीज होती है वो कितनी होती है। वो होती है नंबर ट्वेंटी फोर। जो ट्वेंटी फोर एक्सिलरीज हैं वो आप काउंट कर सकते हो। देखिए इनकी दो फॉर्म्स होती हैं, एक प्रेजेंट फॉर्म होती है, एक पास्ट फॉर्म होती है। जब कोई एक्शन प्रेजेंट में किया जाता है तो हम प्रेजेंट फॉर्म का यूज़ करते हैं। जब कोई एक्शन पास्ट में हो चुका होता है तब हम पास्ट फॉर्म का यूज करते हैं। पहली फॉर्म है डू और डज। ये कौन सा टेंस होता है? प्रेजेंट सिंपल टेंस भी बोलते हैं उसको। तो इसकी पास्ट फॉर्म क्या हो जाती है? डिड।
सेकेंड है इज एम आर, इसकी पास्ट फॉर्म क्या होती है? वाज और वर। थर्ड है हैज, हैव, इसकी पास्ट फॉर्म हैड। फिर कैन की कुड, सेल की शुड, मे की माइट, विल की would. Must, need, ought, use to और देर, इनके आगे कोई पास्ट फॉर्म नहीं लिखी हुई। क्यों? क्योंकि ये जो होती हैं ये पास्ट में भी सेम ही रहती है और प्रेजेंट में भी सारी सेम ही रहती हैं। फिर है टाइप्स ऑफ ऑक्सिलरी। हम इसको दो टाइप्स में बांटते हैं, एक मॉडल ऑक्सिलरीज और एक है प्राइमरी ऑक्सिलरी। प्राइमरी ऑक्सिलरी में आता है बी, डू और हैव. मॉडल ऑक्सिलरी जो अभी मैंने आपको पीछे बताई थी ट्वेंटी फोर, वो सारी। Modal auxiliaries, the modal auxiliary are those verbs which express a mood. तो आपको पूछ सकते हैं कि मॉडल ऑक्सिलरीज क्या होती है। मॉडल ऑक्सिलरीज हमारे मूड को डिसाइड करती हैं। हम अपने मूड में क्या सोचते हैं या क्या चल रहा होता है, हमारे मेंटल स्टेट को एक्सप्रेस करते हैं। ए नोशन और एक कॉन्सेप्ट, एक कोई भी भाव या फिर कोई भी कॉन्सेप्ट होता है उसको डिसाइड करने का काम किसका होता है? मॉडल ऑक्सिलरी का। Modal auxiliary reflect conceptions of mind. जो हमारे माइंड का जो कॉन्सेप्शन होता है उसको रिफ्लेक्ट करते हैं। रिफ्लेक्ट मतलब मतलब प्रकट करते हैं। Modal auxiliary express the following moods और नोशन और कॉन्सेप्ट। जो नेक्स्ट मैं आपको बताऊंगी वो नोशंस और जो कॉन्सेप्ट होते हैं मॉडल ऑक्सिलरीज उनको एक्सप्रेस करते हैं। अब आपको जो एग्जाम में पूछा जाता है वो इनसे पूछा जाता है, तो आपको सबसे ज़्यादा फोकस इन्हीं चीज़ों पे करना है। अगर किसी में मूड एक्सप्रेसिंग वर्ड, ये वर्ड्स होते हैं, कभी-कभी एग्जाम में डायरेक्ट ये वर्ड दिए जाते हैं, उसके बाद आपसे पूछा जाता है कि इसमें कौन सा मॉडल यूज किया जाएगा। कभी-कभी ये वर्ड देके और आपको ब्लैंक छोड़ के और फिर डिसाइड करना होता है कि इसमें से कौन सी वहाँ पे कैपेसिटी, एबिलिटी या कौन सी चीज़ यूज हो रही है, तो उसके अकॉर्डिंग हमें आगे मॉडल को चूज़ करना होता है। तो फर्स्ट है एबिलिटी। अगर हम किसी चीज़ को लिफ्ट करते हैं या कुछ भी करते हैं तो हमारे अंदर कितनी एबिलिटी है रन करने की, किसी को लिफ्ट करने की, तो वो किस में उसमें क्या यूज किया जाता है? कैन। अगर उसमें ही वो पास्ट एबिलिटी की बात करता है तो हम यूज करते हैं कुड।
अगर कैपेसिटी की बात की जाती है, कैपेसिटी मोस्टली प्रेजेंट टेंस के लिए यूज की जाती है, तो इसमें क्या यूज होगा? Can. Informal permission, right, strong और सर्टेन पॉसिबिलिटी। जहाँ निश्चित चीज़ की पॉसिबिलिटी होगी, पॉसिबिलिटी मीन्स संभावना, जहाँ सर्टेन यानी निश्चित पॉसिबिलिटी होगी वहाँ पे हम कैन या कुड का यूज करते हैं। जैसे कि वो मैच जीत जाएंगे, तो ये क्या है? सर्टेन। यहाँ पे कुछ उनको सर्टेनिटी दिखी है, इसलिए वहाँ पे कैन या कुड का यूज किया जाएगा। फिर सेकेंड है फॉर्मल परमिशन, जैसे may I come in ma'am, may I borrow your pen, तो इस तरीके की जब कुछ यूज किया जाता है तो उसके लिए हम मे का यूज करते हैं। अनसर्टेन पॉसिबिलिटी, अनसर्टेन पॉसिबिलिटी क्या होती है? अनिश्चित संभावना। मीन्स आज बारिश हो सकती है, इट मे रेन टुडे, तो वहाँ पे अनसर्टेन पॉसिबिलिटी हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती, इसलिए हम मे का यूज करते हैं। प्रोबेबिलिटी यानी संभावना, लाइक रेशियो, लाइकलीहुड और परहेप्स। लाइकलीहुड यानी भी संभावना और परहेप्स, अगर ये वर्ड आपको कहीं भी दिखते हैं तो उसमें हम मे का यूज करेंगे। थर्ड है विल और वुड। Will use होगा प्रेजेंट में और वुड यूज होगा पास्ट के रूप में। Intention, determination, promise, plan, threat, permission, willingness, polite request, warning, prediction. अगर हम किसी कोई किसी चीज़ का इंटेंशन रखता है, जैसे कुछ खरीदने का या कुछ भी, कुछ जीतने का, तो वहाँ पे विल या वुड का यूज होगा। अगर स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन है हमारा तब भी विल का यूज होगा। प्रोमिस, अगर हम हम किसी से कोई प्रोमिस करते हैं तो वहाँ पे भी विल या वुड का। अगर पास्ट में हमने किसी से प्रोमिस किया है तो वुड, अगर हमने प्रेजेंट में किसी से प्रोमिस किया है तो विल। कोई हमारा नेक्स्ट प्लान है उसके लिए भी विल और वुड। थ्रेट के लिए भी विल और वुड, परमिशन के लिए, विलिंगनेस के लिए, पोलाइट रिक्वेस्ट, अगर हम किसी से पोलाइट रिक्वेस्ट करते हैं तो उसके लिए भी विल और वुड का यूज होता है।
फिर है सजेशन। सजेशन के लिए हमेशा शुड या ओट टू का यूज किया जाता है। फिर है हैबिचुअल एक्शन, जिस चीज़ की हमें आदत हो चुकी होती है, जो हमारी डेली रूटीन में शामिल हो जाता है, उसके लिए हम यूज टू को काम में लेते हैं। फिर है मस्ट। मस्ट का क्वेश्चन आपकी एग्जाम में कोई ना कोई एक क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है। अगर उसमें कमांड होगा, अगर कोई ऑर्डर दिया जाएगा, या फिर कोई एडवाइस, कोई सलाह दी जाएगी, या प्रोहिबिशन यानी निषेध, किसी काम को करने के लिए मना किया जाएगा। जैसे अभी लॉकडाउन है तो घर से बाहर निकलने के लिए मना है, तो वो क्या होगा, प्रोहिबिशन, तो उसके लिए क्या यूज किया जाएगा, मस्ट। फॉरबिडन, फॉरबिडन यानी होती है मनाही। जैसे डोंट प्लक these flowers, तो अगर हमें मना किया जाता है कि इन फूलों को मत तोड़ो, तो वहाँ पे फॉरबिडन। अगर यूज आ रहा है तो मस्ट, मतलब हमें वो किसी भी हाल में तोड़ने नहीं है। नेसेसरी, कंपल्सन, अगर कोई आवश्यकता है, कोई कंपल्सन अगर बाध्यता है, ओब्लिगेशन है, तो वहाँ पे किस चीज़ का यूज होगा, मस्ट का। फिर नीड नोट, अगर नेसेसरी आता है तो हम मस्ट का यूज करेंगे, अगर अननेसेसरी आता है तो नीड नोट का यूज करेंगे। अननेसेसरी और not necessary, not required, not essential, तो उसके साथ हम नीड नोट का यूज करेंगे। अब हम कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। Mukhtar is willing to help me, Mukhtar मेरी सहायता करने का इच्छुक है। तो हमने देखा था विलिंग वर्ड, तो विलिंग वर्ड हमें देखना है कि कहाँ था। तो हमने विल में विलिंगनेस देखा था, तो हमें पता है कि जब विलिंगनेस या विल आता है तो किसका यूज करना है, विल का। तो इसमें सही हो जाएगा will. It is necessary for me to study day and night, ये मेरे लिए आवश्यक है कि मैं दिन और रात पढ़ाई करूं। तो हमने देखा था नेसेसरी वर्ड किसके लिए यूज होता है, मस्ट के लिए। तो इस तरीके से अगर एक बार आपने उनको याद कर लिया तो उसके बाद अगर आपने मूड एक्सप्रेशन को अच्छे से याद कर लिया, उसके बाद आपके लिए आंसर देना बहुत ईजी हो जाएगा। My uncle is unable to meet me, मेरे अंकल है मेरे से मिलने के लिए एबल नहीं है। तो हमने देखा था एबिलिटी, कैपेसिटी, इसका यूज किसमें होता है, कैन में, इसलिए can't. You and your entrance is prohibited here, तो मैंने बताया था जहाँ प्रोहिबिटेड आता है वहाँ किसका यूज किया जाता है, मस्ट का। तो उसने बोला है कि आपकी जो एंट्रेंस है यहाँ पर प्रतिबंधित है, मतलब आप यहाँ नहीं आ सकते। तो इसके लिए हम किसका यूज करेंगे, मस्ट नॉट का। इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, you must not enter here. तो इसको हम इस तरीके से भी बोल सकते हैं, you must not enter here, आप यहाँ प्रवेश नहीं कर सकते, your entrance is prohibited here. तो must not. Kanchan not read English now, तो कंचन अभी इंग्लिश की स्टडी नहीं कर सकती। क्यों? हो सकता है उसकी, उसकी विलिंगनेस, उसकी इच्छा नहीं हो या जो भी हो, तो उसमें किसका यूज हो जाएगा, विल का। Thank you everyone. अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमें शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। हमारी टेलीग्राम आईडी ये है। एंड्रॉयड ऐप के लिए आप प्ले स्टोर पे जाके इस प्ले स्टोर पर जाके आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। हमारा यूट्यूब लिंक ये है, फेसबुक का लिंक ये है और हमारी वेबसाइट ये है। तो इस तरीके से आप हमसे, और अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप इन नंबर पे कॉल और व्हाट्सएप कर सकते हैं। Thank you.